अमरावति के करीब धार्नी धार्नी ग्राम से कौन परिचित नहीं हुगा अनेक विशच्चताओं से परावा धार्नी इस धार्नी ग्राम के ललित भाई जोशी जिनकी उम्र 62 वर्श ये ठेट धार्नी ग्राम से साइकल चलाते हुए और बेटी बचाओ, बेटी पढ़ाओ, इस सुत्र का परचार करते हुए, अम्दाबाद पदारे, अनेक न्यूस चैनलों, अनेक अखबारों ने उनके इस प्रयास के नोद ली है, आए श्री ललिद भाई जोशी, इनसे आपकी मुलाकत करवाते हैं, इनके विचारों के मैं महाराष्ट्र के अमरादी जिले के धार्ने गाव का निवासी, जो कि अधिवासी बहुल क्षेत्र है, मेरा जो प्रविजन था, कि मैं जिस आधिवासी क्षेत्र में रहता हूं, उसको पूरी दुनिया चाने, वैसा तो शेरों के लिए जाना जाता हूँ एरिया, फिर और दूसरा प्रविजन मेरे साथ में यह भी था कि में को सामझे कारे में रूची है, बेटी बचाओ, बेटी पढ़ाओ, योग से संबंदित लोगों को जानकारी मिले, क्योंकि मैं खुद स्वयम भी एक पांच साल पहले मेरा अमदाबाद में एक्सिडेंट हुआ था, मे अभी स्वास्त हो सकते हैं, इस प्रेणा को लेकर और अभी-अभी मैं संसूत क्लास भी धार्नी के अंदर चलाता हूं, हमारे गुरु अरे भी है, तो इसके बाद में यहां से रोजड जाने हो, साइकल सी, प्यू राजस्तान जाने हो, तो लोगों में जागरोती पैदा का है, यह मेरा मुख्य उद्देश रहा है, इसके पीछे, धार्नी से जो यह मेरी यात्रा हुट करीबं तकरीबं 625 किलो मेटर के लगब की हुई है, एक अप्रिल को मैं निकला था, और एक अप्रिल चुनने का भी मेरा जो विशेश महत हो था, वो यह था, कि हमारी संस्कूत को इस अंग्रेश समाज ने बदनाम करके रखाए, एक अप्रिल ने मुर्खों का दिन, हमारा नया वर्ष शुरू हुआ, नव अरश रंब था, और उसको अप्रिल मुर्ख दिवस के रूपे मनाए जाता है, तो मैं एक तारिक को ही नुकलूंगा, कि एक तारिक जो हमारी ह है, यह हमारे गरों का दिन है, इस हिताब से उस उद्देश को लेकर वो भी साथ में एक उद्देश था, हम्दावाद आना उसके पीछे बहुत बढ़िया सवाल कि अपने, हम्दावाद आने का मेरा मुख्य कारण था, कि मैं मुर्थी पूजा में नहीं मानता हूँ, मेरा यह कहना है, मेरी बेटी मेरा भगवान है, मेरा तीरत है, तो मैं कहीं, मैं चाहता तो मैं वैश्नो देवी, और बागी दिगर जगर जा सकता था, उनका रिश्वारे इधर हो, तो कहीं भी मैं जा सकता था, लेकिन नहीं, मैं मेरे तीरत्र स्थान मेरी बेटी के घर कि भई सभी लोगों ने अगर आपका तन स्वस्त रहेगा तो ही आपका मन स्वस्त रहेगा और मन स्वस्त रहेगा तो विचार अच्छे आएंगे अच्छे विचार आएंगे आपके हाथ से अच्छे कारे होंगे और आपके हाथ से अच्छे कारे हुए तो हमारा गाव प्रगति करेगा हमारा राष्ट्र प्रगति करेगा राज्य प्रगति करेगा और हमारा राष्ट्र प्रगति करेगा और